उधारण 14 दीगई आकरिती में X का मान ग्याद कीजिए हल यहाँ कोण A, B, D बराबर 90 यहाँ जो कोण है वो वृत के व्यास पर बना कोण है और हम जानते हैं कि वृत पर व्यास द्वारा बना कोण नब्याँच का होता है व्यास द्वारा बना कोण जो की नब्याँच का है अब हम तिभुच के अनता कोणों का योग लेंगे कोण A, B, D धन कोण B, D, A धन कोण D, A, B इन तीनों कोणों का के योग का जो अनता कोणों का योग 180 यहाँ पर कोण A, B, D जो है नब्याँच का है उसी तरह से कोण B, D, A, 30 अन्च का है और हमें हम कोण D, A, B ज्याद करेंगे बराबर 180 अन्च और अब यहाँ पर हम कोण D, A, B बराबर 180 अन्च 90 अन्च धन 30 अन्च बराबर 120 अन्च उसका पक्षांतर करेंगे तो रिण 120 अन्च यह कोण D, A, B बराबर 70 अन्च अब हम देखते हैं कि कोण D, C, B धन कोण D, A, B जो की चक्री तुर्भुष के सम्मू कोण है और हम जानते कि चक्री तुर्भुष के सम्मू कोणों का योग 180 अन्च होता है यहाँ पर हम लेंगे चक्री तुर्भुष के सम्मू कोण सम्मुक कोणों के योग कोणों का योग दो का योग 180 अश्य होता है अब कोण dc भी जो है हमारा हमने प्रश्न में जो दिया आकरिती में वो एकस अंश है तो x धन कोण d ab जो हमने कोण d ab 7 अंश हमने ग्याद किया है तो 7 अंश बराबर 100 अंश या x बराबर 100 अंश रिन साटंच या एक्स बराबर एक्सो बीसंच इस तरह से हमने एक्स कमान दी गई आकरिती में एक्स कमान एक्सो बीसंच ग्याद किया या इस उधारन का हल होगा